Hello guys, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, ये यूपी ट्रिपल एस सी से रिलेटेड जो भी केस चल रहे थे हाई कोर्ट में, वो सारी की सारी अपडेट मैं आपके पास लेके आ रहा था। और अभी भी जो केस चल रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था, पिछली video डाला हुआ है कि जो हाई कोर्ट इलाहाबाद ने decision दिया था उस पर, तो वो भी मैंने decision आपको दिखा दिया था। उसकी एक video बनाई है, जिन लोगों ने नहीं देखा है वो जाके पीछे video मैंने डाली हुई है उस पर, और उसका पीडीएफ भी टेलीग्राम लिंक में डला हुआ है मेरे, तो आप चाहें तो जजमेंट का पीडीएफ ले सकते हैं। बहुत सारे दोस्तों का मैसेज आ रहा था कि सर एकता यादव जी वाले केस पे और भी जो केस आ, जो हाई कोर्ट लखनऊ में पेंडिंग है उन पे एक video बनाइए कि क्या स्टेटस चल रहा है या क्या अपडेट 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 है उस पर। तो उसी को लेके मैं video आया हूँ। तो जो एकता यादव जी का केस है, आपको बता दूँ, वो अभी भी चल रहा है, उस पर date पे date लगातार पड़ती जा रही है। और जो तेईस तारीख कल को उन्होंने दिया था date, तो उस पर क्या decision हुआ या क्या कल किया गया, तो उसको मैं लेके आया हूँ। तो उसकी अपडेट डाल रहा हूँ मैं, और जैसे ही फैसला, जो भी फैसला आ रहा है वो भी मैं आपको बताऊँगा। और जहाँ तक ये दिख रहा है कि जो आपने देखा था हाई कोर्ट इलाहाबाद में, तो वहाँ पे PET को लेके जो भी केस हुआ है या ANM की वैकेंसी को लेके, तो वहाँ से वहाँ पे जज साहब ने तुरंत खारिज कर दिया था उसको। बट यहाँ पे मुझे लग रहा है कि कुछ पॉजिटिव चीज़ें दिख रही है। पहले तो ऐसा लग रहा था कि ये इलाहाबाद की ही खंडपीठ है लखनऊ, तो मे बी कि सेम चांसेस होंगे, सेम केस के वही अप्रूवल आएंगे कि खारिज हो सकता है। बट जज साहब ने अभी तक ऐसा नहीं किया है, अभी date पे date पड़ रही है। उन्होंने counter appeal करने को बोला है आयोग की तरफ से। आयोग को उन्होंने बोला है कि आप जल्दी से, आयोग की तरफ से जो वकील हैं उनको उन्होंने counter appeal करने को बोला है कि आप जो भी इसके बारे में जवाब दवा आपको दाखिल करना है वो जल्द से जल्द कीजिएगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसका यही स्टेटस है। तो आइए जानते हैं कि कल क्या हुआ था। कल date पड़ी थी तेईस जनवरी, और उस तेईस जनवरी को क्या जजमेंट हुआ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कल तेईस तारीख का है। आप ये देखिए ऑर्डर date तेईस को, तो इन्होंने आपको एक नई date दे दी है कल पाँच मार्च दो हज़ार बीस बाईस सॉरी, तो पाँच मार्च दो हज़ार बाईस को आपको date दी है कि दस बजे आपकी सुबह दस बजे सुनवाई स्टार्ट होगी। अब ये सुनवाई जो है ये आपकी ये पाँच मार्च को होगी। तो इस पर ये मुझे लगता है तीसरी या चौथी date पड़ी हुई है, क्योंकि ये क्या है कि लिस्टेड कर लिया गया है एकता यादव जी का केस जो है। अभी बहुत सारे तकरीबन दसों केस हैं जो कई सारे नाम से हैं, तो अभी वो लिस्टेड भी नहीं हुए हैं। तो जो मेन सुनवाई हो रही है वो एकता यादव जी के ही केस पे हो रही है, जो कि लखनऊ हाई कोर्ट में हो रही है। तो इन्होंने तेईस तारीख को डेट लगी थी, तो इन्होंने इसको नई डेट दे दी है पाँच मार्च 2022। तो अभी जो सुनवाई होगी वो पाँच मार्च 2022 को होगी, ठीक है। तब तक इस मामले को स्थगित कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि जो जज साहब हैं उनका नाम है सिद्धार्थ वर्मा जी, वही इस केस की सुनवाई कर रहे हैं और आपको नई डेट मिल गई है पाँच मार्च। तो अभी इसके बारे में जानते हैं, ये ये तो हो गया आपको जो अभी लेटेस्ट अपडेट है वो मैंने दे दी। अभी पाँच मार्च को क्या होता है वो भी मैं video बना के आपको दूंगा। तो सबसे पहली बात तो जिन्होंने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। मैं इसी तरह की सारी लेटेस्ट अपडेट आपको देता रहूँगा। वैकेंसी से रिलेटेड क्लासेस भी चलती हैं इस पर, प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स हैं उनको भी सॉल्व करके आपको दिखाता रहूँगा। तो क्लासेस भी चलेंगी, आपको लेटेस्ट अपडेट भी मिलेगी। तो आप लोग प्लीज़ जिन्होंने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हो सब्सक्राइब कर लें, इस video को मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करें। अब बात यह आ रही है कि पीईटी कैंसिल होगा या नहीं होगा। तो अभी जिस तरह से केस चल रहा है और जिस तरह से बाइंडिंग बनी हुई है, जो पकड़ हमारी स्टूडेंट्स की तरफ से, एकता यादव जी की तरफ से, वो अभी मजबूत पड़ रही है। अभी वो counter appeal करेंगे, उसके बाद ही ये जो पाँच मार्च की सुनवाई होगी उसमें अगर वो counter appeal अपनी करते हैं तो उसमें देखिए क्या फ़ैसला आता है। और जो झुकाव दिख रहा है वो यही दिख रहा है कि मे बी कि इधर चांसेज हों कि ये कुछ बच्चों के तरफ फैसला आए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि एक साल होने को जा रहे हैं PET को होने को, अभी तक उसकी तरफ से या उस पे बेस्ड ये एक भी वैकेंसी नहीं कर करा पाए हैं। तो ये आयोग की भी विफलता है, सरकार की भी विफलता है। तो इस हिसाब से अब इधर चांसेस बढ़ रहे हैं कि मे बी कि कोर्ट ये जजमेंट दे दे कि आपने PET लागू भी किया था तो उस पर पेपर भी तो नहीं करा पाए आप, और पूरा पेपर 2021 चला गया है, आपका 2022 PET 2022 होने को आ गया है और ये कंडीशन आ गई है। आप बताइए तो उस PET का क्या रोल रह गया जब आप कोई पेपर ही नहीं करा पाए। तो इधर ही चांस बनेंगे कि हो सकता है PET कोई अनिवार्यता ख़त्म कर दी जाए। तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है, अभी पाँच मार्च का जजमेंट देखेंगे। तो यही सब बातें थी जो आपसे शेयर करनी थी। प्लीज़ इस video को मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो भी अपडेट होगी मैं आपके सामने लेके आऊँगा और आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। Thank you.